नमस्कार, नवजीवन देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पवन नौटियाल। उत्तराखंड के जोशीमठ का जो अस्तित्व है वो फिलहाल ख़तरे में है। वहां के लोग लगातार घरों को छोड़कर जो राहत शिविर है वहां जा रहे हैं। मौजूदा समय की बात करें तो 800 से ज़्यादा जो लोग हैं, घर कहें या लोग कहें, वो ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। फ़िलहाल जो जानकारी मिल रही है वहाँ पर एक पूरी की पूरी कॉलोनी में दरार देखने को मिली है, जिसे ये प्रशासन ने फैसला लिया है कि उसे ध्वस्त किया जाएगा। तो अब उसको भी खाली कराने की जो वो कोशिश है वो की जा रही है। इन सब के बीच लोगों का आरोप है कि जो वहाँ पर तमाम तरह के विकास कार्य चल रहे हैं उसके कारण ये जोशीमठ जो आज दंश झेल रहा है वो उस उन्हीं की जो बदौलत आरोप लगाए जा रहे हैं। ऐसे में क्या वाकई में ये एक कारण माना जाए या प्राकृतिक रूप से जो आपदा हमने पहले भी इस तरह की देखी है या वो एक मुख्य कारण है? इस समय हमारे साथ इन तमाम जो चीज़ें हैं उसमें सवाल पूछेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर दीपक भट्ट जी हैं, भूवैज्ञानिक हैं और अभी DBS जो कॉलेज है, प्रोफेसर है वहाँ पर, उनके जो जियोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड हैं और करीब पिछले 25 सालों से ये इस क्षेत्र में रिसर्च लगातार कर रहे हैं। दीपक जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
दीपक जी, सबसे पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा, जो जोशीमठ के जो मौजूदा हालात हैं उस पर आप क्या सोचते हैं, आप क्या कहेंगे?
देखिए, एक भूविज्ञान का विद्यार्थी और शोधार्थी होने के नाते हम ये कह सकते हैं कि अस्तित्व की बात अगर करें जोशीमठ की, तो ऐसा नहीं कि पूरा जोशीमठ बिल्कुल समाप्त हो जाएगा, पूरा कस्बा समाप्त हो जाएगा, पर एक एक पर्टिकुलर जो जोन है उस जोन में खतरे का अंदेशा और खतरा बना हुआ है।
जी। जी।
और ये खतरा ऐसे नहीं कि एक दो साल की ये कोई घटना हो रही होगी, ये पिछले 10, 20, 25 साल पहले की हम बात कर सकते हैं कि जोशीमठ में, क्योंकि जोशीमठ में जो रॉक है, जो लिथोलॉजी है, वो अनकंसोलिडेटेड मटेरियल बोल सकते हैं उसको आप, कि जो बिल्कुल पूरा रॉक नहीं है, कोई चट्टान नहीं है, वो ऐसे मलबे या एक ग्लेशियर के द्वारा जमाव किया गया एक निक्षेपित है कि जिसके ऊपर ये पूरा कस्बा बसा बसाया गया या बसा है।
हम्म। जी।
अब बात करते हैं आज के परिप्रेक्ष्य में, तो इसके मूलतः हम तीन कारणों से इसे जान सकते हैं कि ये क्यों हो रहा है। तो सबसे बड़ा जो कारण हम जो भूवैज्ञानिक हैं, जो भूविज्ञान के छात्र हैं, वो हम ये समझ सकते हैं कि वहाँ पे एक थ्रस्ट है, जिस थ्रस्ट को हम मेन सेंट्रल थ्रस्ट बोलते हैं, और अगर लेमन की बात करें तो एक भ्रंश है, एक बड़ी दरार है। उस दरार में रोज़मर्रा कोई ना कोई मूवमेंट होता है और उस मूवमेंट से उस पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर जोन में दरारें, फ्रैक्चर्स बनते रहते हैं और भरते रहते हैं।
दूसरी बात, देरा जो जोशीमठ है उसका अपना कोई ड्रेनेज प्लान नहीं है कि अगर वहाँ का जो सीवेज है या पानी है वो कहाँ जा रहा है, ये आज तक एक रहस्य है कि वो नालियों का पानी जहाँ कहाँ जा कहाँ रहा है अगर वहाँ वहाँ पे कोई ड्रेनेज सिस्टम बना हुआ है। तीसरा जो कारण है कि वहाँ का जो स्लोप है वो बहुत स्टीप है। तो ये तीन कारणों से हम ये जान सकते हैं कि वहाँ पे आज ये स्थिति आई है और इस स्थिति को निपटने के लिए उस पर्टिकुलर जोन में जो ज़्यादा भयावह स्थिति बनी हुई है, जो ज़्यादा क्रैक्स हैं, पहले उन क्रैक्स के लोगों का सेटलमेंट होना चाहिए और फिर दूसरा फेज़, तीसरा फेज़ और चौथा फेज़, इस तरह के फेजेस में वहाँ पे कार्य करने की आवश्यकता है।
तो जो दीपक जी कह रहे हैं कि वहाँ के लोग प्रॉपर जो आरोप लगा रहे हैं, वहाँ पे एक एनटीपीसी का जो विकास का एक प्रोजेक्ट चल रहा है। इसके अलावा हम देख रहे हैं चार धाम जो ऑल वेदर रोड है, चार धाम रोड है, वो जो पहाड़ों को लगातार काटा जा रहा है, जहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ नहीं है वहाँ भी उसको पूरा तरह से काट के और ले जाए जा रहे हैं रास्ता, मतलब लोगों को पहुँचाया जा रहा है। कहीं ना कहीं सुविधा के चक्कर में विकास के नाम पर इसको माना जाए कि विनाश एक तरह से देखते हैं हम।
नहीं देखिए, अगर आ, किसी जगह का विकास करना है तो कुछ आ, ऐसी डिस्टर्बेंसेस आते हैं, मगर सुनियोजित सुनियोजित विकास की अगर हम बात करेंगे तो ये घटनाएँ नहीं होंगी। क्योंकि अगर हम बात करेंगे कि आ, एक रोड कंस्ट्रक्ट होना है तो रोड ऐसे जोन में ना हो कि जिस जोन में ये कंडीशंस हो या वहाँ का रॉक टाइप ऐसा हो जो पानी की वजह से उसमें कुछ मूवमेंट हो रहे हों और वो बाद में हमारे लिए प्रॉब्लम समस्या खड़ी करें। तो ऐसा नहीं है, विकास होना चाहिए, पर विकास एक सस्टेनेबल वे में होना चाहिए, सुनियोजित तरीके से होना चाहिए कि और उसमें साइंटिफिक अप्रोच और ट्रेडिशनल अप्रोच और हमारी तकनीकी विशेषज्ञों का बहुत बड़ा रोल होना चाहिए। जो आज के परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो एक भूवैज्ञानिक की रिपोर्ट्स को कई मामलों में दबा दिया जाता है और वो आज के परिप्रेक्ष्य में वो एक बड़ा उदाहरण है जोशीमठ कि जोशीमठ में पुरानी जो मिश्रा समिति की रिपोर्ट्स थी या पुराने जो हमारे वैज्ञानिक हैं वो उनकी रिपोर्ट थी कि यहाँ कभी भी कोई इस तरह की घटना हो सकती है जो आज मूर्त रूप ले रही है।
जो आपने मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट 1976 की जो बात कर रहे हैं, उसके बाद 2006 में भी इस तरह के जो सुप्रीम कोर्ट को भी बताया गया था कि इस तरह की चीज़ें आ रही, बावजूद उसके ध्यान नहीं दिया गया। और दूसरी बात आप कह रहे हैं कि जो ड्रेनेज सिस्टम वहाँ का है और वो जो चीज़ें जो उनका रिसाव का है उनको पूरी प्रॉपर प्लान से नहीं हुआ, तो कहीं ना कहीं क्या मानते हैं कि ये कहाँ इसमें चूक हुई है?
देखिए, इसमें मानवीय भूल तो है ही, और मानवीय भूल के साथ साथ क्योंकि जागरूकता होना ज़रूरी है। अगर कोई विकास हो रहा है तो उसमें जागरूकता होनी ज़रूरी है और जो भूवैज्ञानिक हैं, हमारे भूगोलवेत्ता हैं या हमारे इंजीनियर्स हैं, इनकी जो रिपोर्ट्स हैं उसको नज़र नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये लोग टेक्निकल हैं, ये लोग तकनीकी रूप से बहुत समर्थ हैं इन सब चीज़ों को करने के लिए, और इसमें कोई ऐसा भी स्टेक नहीं आना चाहिए या लोकल स्टेक हो या कोई भी स्टेक हो कि वो ज़बरदस्ती करे और ऐसी घटना अब हमारे सामने आ रही है जो जिस वजह से।
दीपक जी, जोशीमठ सिर्फ अब नहीं रह गया, उससे आगे कर्णप्रयाग तक ये सब चीज़ें हैं, रुद्रप्रयाग है, कहीं ना कहीं बताया जा रहा है मसूरी में भी कुछ जगह ऐसी दरारें आई हैं। तो क्या यहाँ भी विकास को लेकर ही मतलब एक तरह से माना जाए कि यही एक कारण है, या कुछ प्राकृतिक तौर पर भी इसको समझें तो क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है, अगर जियोलॉजी की भाषा में बोलें तो एक आइसोस्टैटिक बैलेंस होता है कि किसी भी जगह की, किसी भी ज़मीन की अपनी बेयरिंग कैपेसिटी होती है किसी लोड को सहने की।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर उस लोड से ज़्यादा वहाँ पे कंस्ट्रक्शन होगा तो हालात यही होंगे, चाहे कहीं भी हो।
जी। तो जो अ, मैप एक तरह से जब भी कोई कंस्ट्रक्शन होता है तो उसकी अ, जो चूँकि बा, बात पहाड़ की हो रही है तो बहुत इतना आसान नहीं होता कि विकास कार्य आप मैदानी इलाकों में कर ले जाते हैं, लेकिन विका पहाड़ों में जब बात आती है तो बहुत रिस्क होता है, उसमें लोगों का भी रिस्क होता है। जो हम देख रहे हैं लैंडस्लाइड्स होती हैं वो सब होते ही हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक तरह से जब भी कुछ प्रोजेक्ट्स आते हैं या कोई विकास कार्य पहाड़ों में होते हैं तो उसके लिए एक तरह से मैपिंग होती होगी, जहाँ तक मेरे को लगता है कि मैपिंग होती है उसको पास किया जाता होगा। तो क्या उस मैपिंग के तहत या ऐसा माना जाए कि पर्यावरण के हिसाब से नहीं चल पा रहा जो विकास है?
देखिए, ये जो सब चीज़ें हैं ये सामंजस्य की चीज़ें हैं और म्यूचुअल इंटीग्रेटेड अप्रोच की चीज़ें मान सकते हैं कि इसमें जियोलॉजिस्ट, भूगोल वेता, मैं बार बार कह रहा हूँ कि एक साइंटिफिक कम्युनिटी होगी जो इन सब में एक फाइनल डीपीआर के साथ इनकी भी अपनी रिपोर्ट होनी चाहिए और उन रिपोर्ट को, दोनों को रिपोर्ट को मिला करके ये कंस्ट्रक्शन होने चाहिए। क्योंकि हम आज की डेट में ये माने कि अगर हम रेनी की बात करें वहीं जोशीमठ एरिया की, तो उसमें आप अप स्ट्रीम में उस प्रोजेक्ट को बार बार मना करने के बाद भी वो अप स्ट्रीम में बना, क्योंकि अप स्ट्रीम में इतना स्लोप होता है कि अगर पानी ज़्यादा जमा हो गया तो बड़े फोर्स से ज़्यादा उसकी वेलोसिटी हो जाएगी और नीचे के लोगों को डिस्टर्ब करेगा और वो एक अच्छा परिणाम नहीं होता है।
जी जी। जी जी। तो अ, इसके अलावा अ, एक चीज़ और आपसे समझने चाहेंगे, जो फ़िलहाल वहाँ पर अ, सरकार के द्वारा जो भी हो रहा है, क्योंकि पहले भी इस तरह की शिकायतें आई थी, उस टाइम उस समय ध्यान उतना नहीं दिया गया था, लेकिन जब अब दरारें बढ़ती गई एक पूरा तरीके से आधा जोशीमठ आप कह रहे हैं कि इस तरह के खतरे में है, तो क्या माना जाए कि फ़िलहाल जो अ, सरकार कर रही है वो एहतियातन के तौर पे काफ़ी है या कुछ और उसमें अ, अलग से करने की ज़रूरत फ़िलहाल है मौजूदा?
देखिए, फौरी तौर पर तो जो सरकार की अपनी प्राथमिकता है कि भाई लोगों की जान बचाई जाए और उनका जो बिल्डिंग्स हैं, कंस्ट्रक्शन है, ये सेकेंडरी हो गया अब, क्योंकि अब बोलते हैं ना कि एक लिमिट के बाहर वहाँ पे प्रॉब्लम्स आ रही हैं।
जी।
अब उन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए फेजेस में वर्क होना चाहिए, पर्सनल रिपोर्ट्स बननी चाहिए और वो रिपोर्ट उन लोगों के द्वारा हो जो बिल्कुल बायस ना हो, जो टेक्निकल हो, साइंटिफिक हो और लोकल लोगों को भी वहाँ पे लिया जाए, क्योंकि वो ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से वो बता सकते हैं कि यहाँ पे पहले गधेरा था या पानी था या यहाँ पे धूप नहीं आती।
जी जी।
वो ट्रेडिशनल अप्रोच भी इसमें कामयाब हो सकती है और साइंटिफिक कम्युनिटी, जियोलॉजिस्ट, ज्योग्राफर इसमें हो तो ऐसा नहीं कि जोशीमठ इतना ज़्यादा खतरे में आएगा, जोशीमठ को बचाया जा सकता है, पर एक पर्टिकुलर जोन जिसमें इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन हुआ है उसको डिसमेंटल तो आज की डेट में करना ज़रूरी है।
तो ये जोशीमठ बच जाएगा या रिकंस्ट्रक्शन की कैसे आप समझाना चाहेंगे हमको कि वो जो है अभी?
देखिए देखिए अगर जिस जोन में सपोज अगर एक पर्टिकुलर जोन में कुछ भी नहीं हुआ है तो उस जोन में कंस्ट्रक्शन को बिल्कुल तत्काल प्रभाव से रोक देना चाहिए, चाहे वो अप स्ट्रीम में हो, चाहे ऊपर की तरफ हो कंस्ट्रक्शन, चाहे जोशीमठ शहर के नीचे की तरफ हो। अगर हम बात करें कि जो बद्रीनाथ वाला जो बाईपास बन रहा है, अगर उसमें ब्लास्टिंग या रोड का नीचे का जो टो वाला पार्ट हम बोलते हैं लैंडस्लाइड के लिए, वो ज़्यादा कटेगा तो जो ऊपर का अनकंसोलिडेटेड मटेरियल है उसके नीचे आने की संभावना भी बढ़ जाएगी।
हम्म हम्म हम्म।
इसलिए जो भी कंस्ट्रक्शन है आज की डेट में उसे रोक देना चाहिए और जहाँ पे दरारें नहीं, उन दरारों के अप स्ट्रीम में जा करके अगर हमें यह लगता है कि ज्वाइंट्स और क्रैक्स हैं तो उनको उनको फिल कर दिया जा सकता है, जिससे कि पानी उन क्रैक्स और ज्वाइंट्स के अंदर न जाए और आगे की घटना न हो।
तो मतलब कुल मिलाकर यह है कि अब अपने ही हाथ में है उसको चीज़ों को बचाना, और जो अब तक सरकार हालांकि जो अब कदम उठा रही है ठीक है, इससे पहले उठाया जाता तो शायद अच्छे से और व्यवस्था हो सकती थी।
देखिए, मैं मेरा व्यक्तिगत है और मैं कई कई फोरम पे, कई सेमिनार्स और वर्कशॉप में मैं बोल चुका हूँ कि जहाँ भी इस तरह के डिजास्टर होते हैं तो दो पहलू हैं उसके, एक प्री डिजास्टर और पोस्ट डिजास्टर।
जी। जी।
हम लोग अगर प्री डिजास्टर पे बात करें या इन्वेंट्री पे बात करें तो मुझे लगता है कि पोस्ट डिजास्टर को कम्बेट किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, क्योंकि पोस्ट डिजास्टर में जितना सरकार का पैसा लगता है उससे कम पैसे में हम इन्वेंट्री कर सकते हैं कि उस एरिया में लैंडस्लाइड हो सकता है या क्लाउड बर्स्ट, कोई भी घटना है उसकी उसकी टेक्निकल रिपोर्ट्स हम पहले कर लें, जिससे कि इन सब चीज़ों से बचा जाए।
हम्म, हम्म।
और पोस्ट डिजास्टर का जितना पैसा लगता है उससे कम पैसे में हम इन अप्रोचेस से उस पर्टिकुलर एरिया को आ, मतलब बर्बाद होने से रोक सकते हैं।
ठीक है, हमारे साथ बात करने के लिए दीपक जी बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये दीपक जी थे जिनका साफ तौर पर कहना है कि जो वहाँ पर विकास कार्य चल रहे हैं उसको फ़िलहाल रोक दिया जाए और जो रिसाव की समस्या है उनकी जांच हो। इसके अलावा जो रिपोर्ट पहले जब हम कोई भी विकास कार्य करते हैं उस पर जो रिपोर्ट होती है उसको गहन जांच करनी चाहिए कि वहाँ की जो जहां हम विकास कर रहे हैं क्या वो सहने लायक है, वो वहाँ की मिट्टी हो, चाहे जैसे हम जोशीमठ की ही बात कर लें, तो इन तमाम चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत सरकार को भी है और आमतौर पर उन लोगों को भी है जो वहाँ पर लगातार निर्माण कर रहे हैं। कहीं ना कहीं एक मुख्य कारण ये भी है कि जो वहाँ पर अचानक से लोगों के घर बढ़ गए और दुकानें बन गई, होटलें बन गई, ये भी एक मुख्य कारण माना जा रहा है।